तो आप किस तरीके से url shortener की ऐप क्रिएट कर कर उसको Adsterra या google AdMob से monetize कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, एक url shortener की ऐप क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर कुछ नेसेसरी सेटिंग्स को कंप्लीट करना है, जैसे कि पहले आपको चैट सेक्शन के ऊपर आना है एंड मॉडल के अंदर आपको यहाँ पर जेमिनी 2.5 प्रो इसको चूज़ कर लेना है। जैसे आप गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें और आप यहाँ पर अपने मॉडल को चूज़ कर लें। नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर आवश्यकता होगी प्रॉम्प्ट की, जिसका यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी ऐप बनाने वाले हैं। तो मैं आपके साथ एक प्रॉम्प्ट शेयर करने वाला हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉम्प्ट रहने वाला है, क्योंकि इसके अंदर मैंने कुछ ऐसे लॉजिक्स लिखे हैं जिसका यूज़ कर कर आपकी वेबसाइट यहाँ पर प्रॉपरली वर्क करेगी। अगर आप इन लॉजिक्स का यूज़ नहीं करेंगे तो वेबसाइट तो आपके यूआरएल को शॉर्ट कर देगी, पर वो अगेन उस वेबसाइट के ऊपर रीडायरेक्ट नहीं करेगी। अगर आपको रीडायरेक्ट का लॉजिक चाहिए तो प्रॉम्प्ट के अंदर मैंने डिटेल में लिखा है, तो आपको इसी प्रॉम्प्ट का यूज़ करना है। अब क्वेश्चन आता है कि प्रॉम्प्ट आपको कहाँ पर मिलेगी, तो प्रॉम्प्ट आपको मिलेगी मेरे Telegram Channel या Whatsapp Channel के ऊपर। तो सिंपली आपको मेरे Whatsapp Channel या Telegram Channel के ऊपर जाना है, इसको ज्वाइन कर लेना है एंड यहीं पर ही आपको प्रॉम्प्ट मिल जाएगी। दोनों में से किसी भी एक को ज्वाइन कर सकते हो और यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट मिल जाएगी। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट को लिख रखा है, काफ़ी तगड़ा प्रॉम्प्ट मैंने यहाँ पर लिखा है और काफ़ी सारे लॉजिक्स को मैंने यहाँ पर ऐड किया है। तो इस प्रॉम्प्ट को मैं यहाँ पर कॉपी कर लूँगा। अगेन आपको जाना है गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर एंड यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, then run इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब गूगल एआई स्टूडियो यहाँ पर थिंकिंग करना स्टार्ट कर देगा, ढंग से आपके प्रॉम्प्ट को यहाँ पर एनालाइज कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर कोड बना कर दे देगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर वेट करना है और गूगल एआई स्टूडियो यहाँ पर आपको कोड बना कर दे देगा। तो यहाँ पर इसने थिंक करना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पर मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि जल्दी से मेरे कोड्स यहाँ पर बन जाए। तो यहाँ पर मैंने कंप्लीट कोड को बना लिया है। तो कोड आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ से कोड को कॉपी करूँगा और चेक करूँगा कोड यहाँ पर प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, यूआरएल मेरे शॉर्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, एंड दूसरा यहाँ पर शॉर्ट यूआरएल मेन वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो भी हम यहाँ पर चेक करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पर चेक करने के लिए क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ अपने डेस्कटॉप का। तो सिंपली डेस्कटॉप के ऊपर जाएंगे, न्यू इसके ऊपर क्लिक करेंगे, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम अपने कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देन डेस्कटॉप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इंडेक्स डॉट एच टी एम एल इसको टाइप कर देंगे।
ओके एंड then save इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब रिफ्रेश करेंगे और यहाँ पर हमें इंडेक्स का ऑप्शन नज़र आएगा। अब इसके ऊपर क्लिक करना है, ओपन विद गूगल क्रोम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो इस प्रकार से हमारा यहाँ पर क्या हो चुका है, हमारा यहाँ पर वेबसाइट बनकर रेडी हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर चेक करना है वेबसाइट यहाँ पर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आपको हिस्ट्री का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, जिसके अंदर जितने भी यूआरएल आपने शॉर्ट किए होंगे सारे यूआरएल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर किसी भी एक यूआरएल को शॉर्ट कर कर देख लेता हूँ। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर इसी को शॉर्ट कर लेता हूँ, किसको, इसको जो मैंने यहाँ पर कोड क्रिएट किया था ना, इसी को मैं यहाँ पर कॉपी कर लूँगा। अगेन यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट करूँगा, शॉर्ट एंड इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यूआरएल हमारे यहाँ पर शॉर्ट हो चुका है, इसको मैं कॉपी करूँगा। अब मैं गूगल के ऊपर जाऊँगा और चेक करूँगा शॉर्ट यूआरएल यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। एंटर इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यू कैन सी यहाँ पर ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर again Google A I studio open हो चुका है, तो यहाँ पर ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। पर प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि शॉर्ट यूआरएल आपका यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा बनकर आ रहा है। इसका भी एक रीज़न है। रीज़न यहाँ पर ये है कि हम यहाँ पर विदाउट डाटाबेस के यहाँ पर हमने url shortener की वेबसाइट बनाई है। अगर आप बिना डाटाबेस के url shortener की वेबसाइट बनाएंगे तो आपका जो यहाँ पर शॉर्ट यूआरएल है वो लॉन्ग ही होगा, क्योंकि यहाँ पर ये क्या कर रहा है, यहाँ पर ये आपका जो भी डेस्कटॉप होगा उसी के लॉजिक को यूज़ कर रहा है शॉर्ट यूआरएल बनाने के लिए। अगर आप यहाँ पर बिल्कुल ही शॉर्ट यूआरएल बनाना चाहते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर डाटाबेस या फायरबेस का यूज़ करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पर प्रॉपर शॉर्ट यूआरएल बना सकते हैं। अगर आप बिना डाटाबेस के अपने शॉर्ट यूआरएल की वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो उस केस में आपका यहाँ पर जो भी आप डेस्कटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं उसी के लॉजिक्स के यहाँ पर यूज़ करेगा शॉर्ट यूआरएल क्रिएट करने के लिए। तो हमने यहाँ पर अपनी बेसिक शॉर्ट वेबसाइट क्रिएट कर ली है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको होस्ट करूँगा, फिर इसको मैं ऐप के अंदर चेंज करूँगा। ओके, तो होस्ट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले गिटहब का, तो सिंपली आपको गिटहब के ऊपर जाना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर अपने कोड को होस्ट करना है, तो होस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। यहाँ पर आपको अपनी रेपोजिटरी का नेम डाल देना है। मैं यहाँ पर डाल दूंगा यूआरएल, ये अवेलेबल है, इसी पर मैं इसको छोड़ दूंगा। देन पब्लिक इसके ऊपर टिक करेंगे, क्रिएट रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, हमारी रेपोजिटरी यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट ए न्यू फाइल इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर अपलोडिंग एंड एग्जिस्टिंग फाइल इसके ऊपर क्लिक कर कर भी अपनी जो वेबसाइट है उसको यहाँ पर होस्ट कर सकते हैं। तो मैं इसी के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसा हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा चूज़ योर फाइल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप के ऊपर जाएंगे, इंडेक्स इसको चूज़ करेंगे, ओपन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, तो हमारे जो हमने यहाँ पर अपनी वेबसाइट को इसके अंदर होस्ट किया था ना, किसके अंदर, नोटपैड के अंदर, वो यहाँ पर क्या हो चुकी है, अपलोड हो चुकी है।
अब आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फाइल आपकी यहाँ पर प्रोसेस होनी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, तो प्रॉपरली हमारी वेबसाइट यहाँ पर क्या हो चुकी है, होस्ट हो चुकी है। अब हमें इसको पब्लिश करना है तो हम सेटिंग्स इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको पेजेस के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको नन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, मेन इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। वेबसाइट आपकी यहाँ पर क्या हो जाएगी, होस्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी, मीन्स यहाँ पर डिप्लॉय होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब तक आपके वेबसाइट यहाँ पर डिप्लॉय हो रही है तब तक हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट को किसके अंदर, ऐप के अंदर चेंज करने वाले हैं। तो वेबसाइट को ऐप के अंदर चेंज करने के लिए हम यहाँ पर इस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है वेब इनटू ऐप। इसके माध्यम से आप अपनी वेबसाइट को ऐप के अंदर चेंज कर सकते हैं और एपीके जनरेट कर सकते हैं। ऑलरेडी मैंने यहाँ पर कुछ वेबसाइट्स को यहाँ पर अपलोड कर रखा है और इसके माध्यम से मैंने यहाँ पर एपीके भी जनरेट कर रखा है। ठीक है, तो इसी तरीके से हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट को अपलोड करेंगे और उसको हम एपीके में चेंज करेंगे। तो ऐसा करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, मेकर इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब आपको यहाँ पर जो आपने वेबसाइट गिटहब में अपलोड की था ना, उसका जो आपको यहाँ पर यूआरएल मिलेगा, तो यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, इसका यूआरएल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसको आपको कॉपी कर लेना है इस तरीके से, इस तरीके से इसको मैं कॉपी कर लूँगा। अगेन यहाँ पर आएंगे, इसको यहाँ पर आपको कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको मैंने कॉपी एंड पेस्ट कर दिया है। अब आपको यहाँ पर अपनी ऐप का नेम देना है, तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा url shortener, इस प्रकार से इसका नेम डाल दूंगा। कंपनी नेम भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। Then next इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको कैनवा के माध्यम से अपनी ऐप का आइकन क्रिएट करना है, इसको यहाँ पर सेट कर लेना है। उसके बाद मेक ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपकी ऐप यहाँ पर बननी स्टार्ट हो जाएगी। कुछ ही मिनटों में आपकी ऐप यहाँ पर बन जाएगी। यहाँ पर आपकी ऐप होस्ट हो जाएगी जिसकी एपीके को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप मेकर ने यहाँ पर आपकी ऐप को बनाना स्टार्ट कर दिया है और कुछ ही मिनटों में आपकी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी ऐप यहाँ पर बननी स्टार्ट हो चुकी है, इसकी एपीके भी बननी स्टार्ट हो चुकी है और कुछ ही मिनटों में आपकी ऐप यहाँ पर बन जाएगी जिसकी एपीके को आप डाउनलोड कर सकते हैं, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, नहीं तो आप अपनी ऐप को प्ले स्टोर या किसी अन्य स्टोर के ऊपर भी लिस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपनी ऐप की कैटेगरी को चूज़ कर लेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर ऐप किसके ऊपर बनाई थी, हमने यहाँ पर ऐप बनाई है url shortener की, जो आ जाएगी आपकी, अम, बिजनेस के अंदर आ जाएगी। तो मैं बिजनेस चूज़ कर लूँगा। यहाँ पर आप अपनी ऐप का डिस्क्रिप्शन डाल, डाल सकते हैं। मैं डाल दूंगा url shortener ऐप, इस प्रकार से मैंने इसका डिस्क्रिप्शन डाल दिया है।
ठीक है, देन ओके इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से आपकी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ से आप अपनी ऐप की एपीके को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसको बेसिकली आप प्रमोट कर सकते हैं। अब बात करते हैं मोनोटाइजेशन की, कि आप अपनी ऐप को कैसे monetize कर सकते हैं। तो आप अपनी ऐप को Adsterra के माध्यम से या फिर आप अपनी ऐप को google AdMob के माध्यम से monetize कर सकते हैं। Adsterra से कैसे monetize करना है, ऑलरेडी मैं आपको अपनी प्रीवियस दो वीडियोस में बता चुका हूँ कैसे आप अपनी वेबसाइट को Adsterra से monetize कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से आपको अपनी वेबसाइट को Adsterra से monetize करना है, फिर उसको आपको ऐप में चेंज कर देना है। आपकी ऐप के ऊपर ऐड दिखने दिखने लग जाएंगे और वहाँ से आप अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको Adsterra से कैसे monetize करना है तो प्रीवियस दो वीडियो देख लेना कैसे वेबसाइट क्रिएट करते हैं, ये दो वीडियोस मैंने बनाई है, उसके अंदर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कैसे आपको अपनी ऐप अपनी वेबसाइट के अंदर एड्स को ऐड करना है। अब बात करते हैं यहाँ पर google AdMob की। google AdMob के माध्यम से आप अपनी ऐप को कैसे monetize कर सकते हैं। तो उस केस में आपको यहाँ पर क्या करना है, पहले आपको अपनी ऐप को google AdMob के अंदर ऐड करना है। तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है, ऐप्स इसके ऊपर क्लिक करना है, ऐड ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी ऐप आपने यहाँ पर क्रिएट की थी उसका नेम वगैरह और उसकी डिटेल वगैरह यहाँ पर डाल देना है। ऐप आपकी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक ऐप को ऐड कर रखा है। जैसे आपकी ऐप यहाँ पर ऐड हो जाएगी उसके बाद आपकी ऐप रिव्यू में जाएगी, वहाँ से अप्रूव हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर ऐड यूनिट का ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ से आपको अपनी ऐप के लिए ऐड क्रिएट कर लेना है। तो ऐड ऐड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है। काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलते हैं। इसके माध्यम से आप यहाँ पर अपनी ऐड यूनिट क्रिएट कर सकते हैं। ऐड यूनिट को कॉपी करना है और जैसे कि आप Adsterra के माध्यम से कोड क्रिएट करते हैं ना, उसको अपनी वेबसाइट में ऐड करते हैं, सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी इस कोड को अपने कोड्स के अंदर ऐड कर देना है। जो आपकी वेबसाइट का जो आपका ऐप का कोड है उसके अंदर ऐड कर देना है, बॉडी या फिर स्क्रिप्ट के नीचे। तो आपकी ऐड भी आपकी ऐप में दिखनी स्टार्ट हो जाएगी और वहाँ से भी आप अर्निंग स्टार्ट कर पाएंगे। अब यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं कि आपको अपनी ऐप को कैसे प्रमोट करना है, क्योंकि जब तक आप अपनी ऐप को प्रमोट नहीं करेंगे तब तक आपकी ऐप के ऊपर ट्रैफिक नहीं आएगा और आप अर्निंग स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। तो ऐप को प्रमोट करने के लिए आप यहाँ पर Free Traffic का यूज़ कर सकते हैं। उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं जो कि आपको मेरी प्लेलिस्ट पर मिल जाएगी। तो सिंपली मेरी प्लेलिस्ट के ऊपर जाना है, Free Traffic की आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, उन वीडियोस को देख लेना है। Free Traffic की नॉलेज बनाना है, अपनी ऐप को उन Free Traffic के ऊपर प्रमोट करना है, ऐप के ऊपर ट्रैफिक लेके आना है, इंस्टॉल्स को बढ़ाना है। बंदे जितने आपकी ऐप को यूज़ करेंगे उतनी आप यहाँ पर कमाई कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर url shortener की ऐप क्रिएट कर सकते हैं और उसको आप google AdMob या Adsterra के माध्यम से monetize कर सकते हैं। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आपको ऐप क्रिएट करना है उसकी जानकारी भी आपको मिल गई होगी।
अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।